जब भी लाया गया है अच्छा है भी हमाई जैसे कर्म होते हैं वैसे ही हमारा भागे का निर्माण होता है उत्तरप्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण बिल को लेकर तमाम राजनितिक पार्टियों के नेता अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर कर रहे हैं इसी बीच बसपा सुप्रीमो मायवती ने उत्तरप्रदेश सरकार के नीती और नियतों पर सवाल खड़े कर दिये हैं क्योंकि उनका कहना है कि जब उत्तरप्रदेश में विधानसभा चुनाओं को कुछी महीने बाकी रह गए हैं आखिर तभी क्यों जनसंख्या नियंत्रण पर इतना ध्यान दिया जा रहा है पहले जब प्रदेश में योग्यादितनात की सरकार बनी थी तब क्यों नहीं ये जो बिल है उसको लाया गया और इसको मायवती के हिसाब से वो इसे एक चुनावी स्वार्थ के रूप में देख रहे हैं वहीं दूसरी तरफ सपासांसद शफीकुर्रह्मान बर्क का कहना है कि उपर वाला तो रूप पहले से ही बना देता है तो कोई भी बिल्या कानू उनुसे धर्ती पर आने से नहीं रोग सकता फिलाल ये तो जो राजनीतिक लोग हैं जो नेता लोग हैं उनकी प्रतिक्रिया हो गई अब इसी पर हम चलेंगे दो से दो अलीक नहीं होना चाहिए दो ही बच्चे जिनको उनी को शिवधाये प्रदान करें जिशे जनसंक्या कंट्रोल हो जाए जनसंक्या बढ़ना भी बहुत बड़ा गरीबी का कारण बनेगा देश के हित्म अच्छा नहीं है लिके प्रदेश के लिए जरोत है जनसंक दो हुत बच्रोल को ईह हम अचे अच्छी एजिकरिशन दे सकें अच्छी परवचाश दे सकें इसको शरकार ये अक्षी ये अच्छे स्टीप है हमारी सरकार का ये कंट्रोल ये सम على के लिए अच्छा है सबके लिए अक्छा है चाइना से liकर सब ने अडॉप्त किया है और जो अच्छी चीजे हूं उनको एडॉप्ट करना चाहिए ना कि उसके बारे में कोई भी अपने धर्मों को ला करके उसमें थोपना चाहिए जब भी लाया गया है अच्छा है बिल और हमारे देश के लिए बहुत ही अच्छा है और इसमें ऐसा तो कुछ लगता नहीं है कि स्वार्थ है अप सब्सक्राइब पालिटिकल हो या जो भी हो किसी भी कारण से अगर बिल लाया जा रहा है लेकिन ये बहुत अच्छा है इसलिए लाए गया है क्योंकि 2022 में चुनाओ होना है लडिकन की सर्विस देखिये लग गई है जोइनिंग नहीं दे रहा गलत ही तो हो रहा है मतलब एक सपा सांसद शफीकुर रह्मान उनका कहना है कि भगवान ने जितनी रूहें बना दी है उसको तो आना ही आना है कोई बिल उसको धर्ती पर आने से नहीं रोख सकता है तो इसको क्या कहेंगे आप देखिए बहुत मैं कहूंगा यह बहुत इलोजिकल बात है मतलब अगर पढ़ा लिखा इंसान होगा तो पता है उसको कि मतलब कैसे सब होता है और मतलब जो होना होता है वो तो होता ही उसमें तो कोई कुछ कर नहीं सकता है तो वही बात है तो मतलब एकदम ही अजीव सा बेसिस है तो जैसा कि आपने देखा हमारी तमाम लोगों से बात हुई जादा तर लोगों का कहना यही है कि देशेत राजहित में जो भी निन्ने लिया गया भले ही वो चुनावी स्वार्थ है वो बिल्कुल होना चाहिए क्यूंकि जनसंक्या नियंतर पाना बहुत जरूरी हो गया था क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में जनसंक्या बढ़ती जा रही थी उस पर रोक लगाना काफी जादा जरूरी था फिलाल के लिए बने रही हमारे साथ कैमरा परसन अभे के साथ मैं शिवांगी जेमडी खबर लखना